नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel objective centre पर। ये देखिए, ये जो हमारा पेपर है, ये हमारा BARC का पेपर है जो कि वर्क असिस्टेंट का है, ठीक। तो ये हमारा BARC का पेपर है जो कि वर्क असिस्टेंट का, ये जो पेपर हुआ था हमारा, ये 21 फरवरी 2021 को ये हमारा पेपर हुआ था, ठीक। उसी की हमारा ऑफिशियल पीडीएफ है। और देखिए ये जो पेपर है, ये जो है हमारा, जो हमारा पेपर फर्स्ट होता है प्रिलिमिनरी टेस्ट, उसी का ये हमारा पहला पेपर है, ठीक। देखिए इसके लिए जो समय प्रोवाइड किया गया था 60 मिनट का समय प्रोवाइड किया था, इसमें कुल 50 क्वेश्चन है, ठीक। आइए इन सभी 50 क्वेश्चन को हम लोग देख लेते हैं, किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आपको एक आइडिया लग जाएगा। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर इसे हम थोड़ा जूम कर लेते हैं ताकि आप लोगों को अच्छे से दिखे। देखिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, जैसे कि कि पहला क्वेश्चन कह रहा है यहाँ पर हल करने के लिए बोला है, कह रहा है 123 है, 345 है और 723 है, इसका योग कितना होगा। तो देखिए यहाँ पर तीन पाँच आठ आठ तीन ग्यारह, तो लास्ट में वन आएगा, तो वन आएगा ना, तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी और ऑप्शन नंबर डी गलत हो जाएगा। अब बचा ए और सी। अब यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, ये हो जाएगा, लास्ट में वन आ गया तो ये हो जाएगा, अभी हासिल भी वन है। और यहाँ पर देख सकते हैं दो चार छः छः दो आठ आठ एक नौ, यानी कि एक और नौ, लास्ट में एक और नौ किस में आ रहा है, तो ऑप्शन नंबर ए में आ रहा है। यहाँ पर ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक। अब देखिए अगला जो क्वेश्चन है हमारा दूसरा क्वेश्चन है। दूसरा क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि जो 115 है और सात सौ चौवन है, इनका योग कितना होगा। देखिए यहाँ पर पाँच और चार, लास्ट में नौ आएगा, ठीक है, नौ आ गया। इसको देखिए यहाँ पर पाँच एक छः आ जाएगा, तो छः आएगा, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं सिक्स और नाइन लास्ट में किस में है, तो ऑप्शन नंबर डी में है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर हमारा करेक्ट हो जाएगा, आगे हमें सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक। देखिए हमारा अब तीसरा क्वेश्चन है। तीसरा क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि 640 को 18 से विभाजित करने पर प्राप्त शेषफल क्या होगा। तो देखिए जब 640 को हम लोग 18 से भाग देंगे, तो यहाँ पर आप लोग 18 से भाग दे दीजिए, तो 18 से भाग हम लोग दे दे रहे हैं किसमें, 640 में। तो देखिए आपका क्या हो जाए, अट्ठारह तिया चौवन हो जाएगा, ठीक, बचेगा कितना, दस बचेगा, तो ये आपका हंड्रेड हो जाएगा, ठीक। फिर अट्ठारह पच्चीस नब्बे हो जाएगा, बचेगा कितना, दस बचेगा। तो दस यहाँ पर देखिए हमारा बच रहा है। तो यहाँ पर हमारा कह रहे थे शेषफल क्या बचेगा, तो शेषफल यहाँ पर हमारा बच रहा है यही दस। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, दस यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक। अब देखिए अगला जो क्वेश्चन है हमारा चौथा क्वेश्चन है। चौथा क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि हल कीजिए कि 148 प्लस क्या आएगा कि वह एक सौ सैंतीस हो जाए, ठीक। तो देखिए 148 यहाँ पर देखेंगे अगर दोस्तों तो यहाँ पर एक चीज़ आपको देखना है, यहाँ पर ये थोड़ा हम आपको अगर जूम करके दिखाएंगे तो ये हमारा जोड़ नहीं है, ये हमारा भाग है। यानी कि ये जो क्वेश्चन होना चाहिए था अभी आप लोगों को ढंग से नहीं दिख रहा होगा। तो 148 है, भागा है, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क है, इक्वल टू थर्टी सेवन है। यानी कि अब यही क्वेश्चन आपका है। अब इसको कैसे सॉल्व करना है, तो देखिए 148 है बटे हम लोग भागा है तो इसको यक्स कर लेते हैं इक्वल टू थर्टी सेवन। तो अब यहाँ पर यक्स का मान निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ अड़तालीस, एक सौ अड़तालीस बटा थर्टी सेवन। अब एक सौ अड़तालीस बटे थर्टी सेवन यहाँ पर करेंगे तो ये हमारा चार बार में कट जाएगा, ठीक। तो चार बार में कटेगा तो यहाँ पर हमारा सी वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा, फोर का यहाँ पर सी आंसर करेक्ट हो जाए, करेक्ट हो जाएगा, ठीक। ये हो गया। पांचवा क्वेश्चन अब देखिए यहाँ पर कह रहा है, कह रहा है कि 550 गुणे उन्नीस का मान कितना होगा, ठीक। तो देखिए यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि 550 है गुणे इसी में 19 का गुणा करेंगे तो यहाँ पर देखिए जीरो आ जाएगा और पाँच आ जाएगा, नौ आ जाएगा और चार आ जाएगा, उनचास पचास हो जाएगा। और इसके बाद यहाँ पर एक बार और करेंगे तो यहाँ पर 550 आ जाएगा। इसी को हम लोग जोड़ लेंगे तो ये चार, इसके बाद दस चार सौ पचास, यानी कि यहाँ पर हमारा पाँचवें का ए आंसर करेक्ट हो जाएगा, ठीक। तो पाँचवें का ए आंसर यहाँ पर हमारा करेक्ट हो गया। अब देखिए अगला क्वेश्चन हमारा कि पचहत्तर गुणे पाँच गुणे पाँच, तो पाँच पच्चे पच्चीस हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए पचहत्तर गुणे पच्चीस आप लोग अगर करेंगे तो ये हमारा कितना हो जाएगा, तो पचहत्तर गुणे पाँच करेंगे तो हमारा तीन सौ पचहत्तर हो जाएगा और पच्चीस दूना पचहत्तर दूना डेढ़ सौ हो जाएगा। अब इसे हम लोग जोड़ लेंगे तो पाँच सात आठ एक अट्ठारह सौ पचहत्तर आ जाएगा। तो यानी कि यहाँ पर हमारा सिक्स का सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर सिक्स का सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो गया। अब देखिए यहाँ पर सातवां क्वेश्चन है। सातवां क्वेश्चन कह रहा है यहाँ पर कि इकतालीस दशमलव पाँच माइनस आठ दशमलव दो पाँच इसका मान कितना होगा। तो यहाँ पर देखिए आप इसको सिंपल वे से घटाइए, इकतालीस दशमलव पाँच है, ठीक। अब यहाँ पर देख सकते हैं आठ दशमलव दो पाँच है, तो यहाँ पर ऊपर पाँच है, बगल में हम लोग जीरो लगा सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर, यहाँ पर दस में से पाँच जाएगा पाँच बचेगा और यहाँ चार में से दो जाएगा तो दो बचेगा। अब दशमलव लग गया यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर इकतालीस में से आठ जाएगा तो आपका कितना आ जाएगा तैंतीस, ठीक। ये हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा तैंतीस दशमलव दो पाँच, यानी कि ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर हमारा करेक्ट हो गया। अब देखिए अगला क्वेश्चन है हमारा कि उन्नीस सौ बयासी माइनस चार सौ तिरपन माइनस दो सौ अड़तालीस इसका मान कितना होगा। तो देखिए यहाँ पर जो आपका पहले माइनस माइनस वाला है इसको आपको जोड़ लेना है। तो यहाँ पर जो चार सौ तिरपन है और दो सौ अड़तालीस है इसको जब आप लोग जोड़ लेंगे यहाँ पर तो आपका कितना आ जाएगा, आठ तीन ग्यारह और इसको पाँच चार नौ दस हो जाएगा, इसको चार दो छः और एक सात, सात सौ एक हो जाएगा, यानी कि अब उन्नीस सौ बयासी हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर माइनस माइनस इसके आगे था, तो हम आप यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा माइनस एक सौ सात, तो माइनस सात सौ सॉरी माइनस सात सौ एक हो जाएगा। अब यहाँ पर घटाएंगे तो दो में से एक जाएगा एक, आठ में से जीरो जाएगा तो आठ, और इसके बाद नौ में से सात जाएगा तो दो, और इसके बाद एक, तो बारह सौ इक्यासी यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो आठवें का यहाँ पर सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक, तो आठवें का सी आंसर करेक्ट हो गया। अब देखिए अगला क्वेश्चन हमारा नौवां क्वेश्चन है। नौवां क्वेश्चन आइए हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पर कह रहे हैं कि इक्यासी चार सौ पैंतालीस और अड़सठ अठहत्तर संतानवे का मासा ज्ञात कीजिए। तो इसका मासा कैसे ज्ञात करना है, तो देखिए आप भाग विधि से ज्ञात कर लीजिए। मासा ही ज्ञात करना है तो देखिए आपको क्या करना है, ये जो इक्यासी चार चार और पाँच है इसको भाग विधि से सॉल्व करेंगे, six eight seven eight nine seven यही है। अब इसको आपको क्या करना है, ये जो है आपको आठ बार लेकर जाना है भाग। आठ बार जब आप लोग लेकर जाएंगे तो देखिए आठ पच्चीस चालीस, चार, इसके बाद छः पाँच एक पाँच और इसके बाद छः, इतना आएगा। अब आप लोग जब इसको घटाएंगे तो ये आपका आ जाएगा seven three three six three. अब इसको देखिए, अब आपको क्या करना है, इसको इक्यासी चार चार पाँच, अब इससे जब आप लोग भाग देंगे तो यहाँ पर हमारा दो बार भाग जाएगा, तो दो बार इसे आप लेकर जाएंगे तो यहाँ पर चार सात छः दो सात इतना आएगा। अब इसको आप लोग घटाएंगे तो एक सात सात और इसके बाद आठ इतना आएगा। फिर इसको भाग विधि से यहाँ पर करेंगे तो, तो ये हमारा ये हो जाएगा। अब इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो ये हमारा चार बार कटेगा, तो चार बार इसको लेकर जाएंगे तो चार आ जाएगा, आठ जीरो पाँच और तीन। इसको जब हम लोग घटाएंगे तो हमारा कितना आ जाएगा तीन पाँच दो एक। देखिए बारह तिरपन आ गया, बारह तिरपन। अब यहाँ पर अब सतासी इकहत्तर, इसको आप लोग अगर काटेंगे तो ये हमारा सात बार में टोटल कट जाएगा। ठीक, तो ये हमारा सात बार में टोटल कट जाएगा, यहाँ पर हमारा कुछ शेष भी नहीं बचेगा। ठीक, तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा, यहाँ पर जो हमारा निकल कर आया है बारह सौ तिरपन, तो बारह सौ तिरपन यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक, तो यहाँ पर सी वाला ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन है, दसवां क्वेश्चन है। दसवां क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि गौरव एक स्कूटर को पैंतालीस हज़ार रुपये में खरीदता है, यदि दुकानदार ने उसे दस प्रतिशत की छूट देता है तो स्कूटर का मूल्य क्या था? तो देखिए स्कूटर को कितने में खरीद रहा है, तो पैंतालीस हज़ार रुपये में खरीद रहा है, ठीक। यदि दुकानदार ने उसे दस परसेंट की छूट दी है तो स्कूटर का मूल्य क्या था, यानी कि अब आपको यहाँ पर सॉल्व करना है। मान लीजिए जो आपका स्कूटर का मूल्य है यह आपका यक्स है, ठीक। अगर आपने यक्स मान लिया तो उसका मूल्य यक्स था। अब यक्स पे कह रहा कि उसको दस परसेंट छूट दिया था तो दस बटे सौ, और ये जो दस परसेंट छूट दिया है यही आपका हो जाएगा कितना, पैंतालीस हज़ार, ठीक। अगर इसको हम लोग सॉल्व कर लिए तो समझिए हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा। अब यहाँ से देखिए जीरो से जीरो कट जाएगा, अब यहाँ पर हो जाएगा दस यक्स में से एक यक्स घट जाएगा तो नौ यक्स बटे दस हो जाएगा, इक्वल टू यहाँ पर पैंतालीस हज़ार हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ से काटेंगे अगर तो देखिए नौ पच्चीस पैंतालीस और यहाँ पर हो जाएगा आपका तीन जीरो। अब फिर यहाँ पर यक्स इक्वल टू यहाँ पर करेंगे तो कितना हो जाएगा पाँच हज़ार गुणे दस, यानी कि आपका पचास हज़ार यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक। तो पचास हज़ार यहाँ पर आपका दस का यहाँ पर ये वाला ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर आपका पचास हज़ार रुपये करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए ग्यारह नंबर का क्वेश्चन है। ग्यारह नंबर कह रहा है यहाँ पर कि दिए गए अनुपात को इसके सरलतम रूप में व्यक्त करिए। कह रहा है यहाँ पर नब्बे सेकंड है और दो मिनट तीस सेकंड है, ठीक। तो देखिए आपको क्या करना है, नब्बे सेकंड है तो नब्बे सेकंड लिख दिए, ये नाइन्टी हो गया। रेशियो में है आपको दो मिनट है। देखिए दो मिनट में आपको कितने होते हैं, साठ दूना एक सौ बीस हो जाएगा, तो एक सौ बीस सेकंड यहाँ पर हो जाएगा प्लस तीस सेकंड और हो जाएगा, ठीक। तो हो जाएगा नब्बे रेशियो डेढ़ सौ सेकंड हो जाएगा, ठीक। नब्बे और, और रेशियो डेढ़ सौ हो जाएगा। अब इसको जब आप लोग सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपको ये जीरो से जीरो कट जाएगा और बचेगा ये तीन से काटेंगे तो तीन त्रिक का नौ और तीन पच्चीस पंद्रह, यानी कि तीन अनुपात पाँच का यहाँ पर अनुपात आएगा। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ग्यारह का यहाँ पर आपका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, ठीक। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर हमारा बारह नंबर का क्वेश्चन है कि छः टी शर्ट के एक सेट की कीमत नौ सौ रुपये है। तो जो छः टी शर्ट हैं उसके एक सेट की कीमत नौ सौ रुपये है। यदि ऐसे ही नब्बे टी शर्टों की कीमत क्या होगी?
तो देखिए नब्बे टी शर्टों की कीमत बताना है। तो छः टी शर्ट हैं, देखिए यहाँ पर आप लोग छः टी शर्ट का दाम है नौ सौ रुपये। हमें पूछा कितना है हमसे, नब्बे टी शर्ट का। तो देखिए छः का कितना गुना नब्बे हो रहा है, तो देखिए यहाँ पर हमारा कितना गुना हो रहा है, पंद्रह गुना यहाँ पर हो रहा है, आपको भी पता होगा। तो पंद्रह गुना यहाँ पर तो जो नौ सौ रुपये है इसका भी आपका पंद्रह गुना हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए पंद्रह नवा कितना हो जाएगा आपका एक सौ पैंतीस, ठीक, इसके बाद दो जीरो लग जाएगा, यानी कि साढ़े तेरह हज़ार रुपये आपका आ जाएगा। तो बारह का यहाँ पर बी आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा। ठीक, तो यहाँ पर बारह का बी आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा, तो हो जाएगा तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये। अब देखिए यहाँ पर तेरह नंबर का क्वेश्चन है कि एक माँ की आयु पचास वर्ष है और उसके पुत्र की आयु बाईस वर्ष है। माँ की आयु अपने पुत्र की आयु से कितने वर्ष के बाद दोगुनी हो जाएगी? ठीक, तो यहाँ पर यही आपको बताना है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर कह रहे हैं कि जो माता की आयु है वह पचास वर्ष है और इसके बाद यहाँ पर कह रहे हैं पुत्र यानी कि सन की जो आयु है वह बाईस वर्ष है। ठीक, और कह रहा है कि कितने वर्ष के बाद इनकी जो आयु है मतलब दोगुनी हो जाएगी, तो दोगुनी हो जाएगी यही आपसे पूछा है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं अगर हम लोग इसमें छः जोड़ दें, ठीक, दोनों में अगर छः जोड़ दें तो बाईस छः कितना हो जाएगा अट्ठाईस, और इसके बाद कितना हो जाएगा ये छप्पन। अब यहाँ पर देखेंगे जो पुत्र की आयु है वह उसकी आयु का जो माता की आयु है वह छप्पन हो जा रहा है, यानी कि दो गुना हो जा रहा है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये आपका जो अट्ठाईस है पुत्र की आयु, माता की आयु छप्पन हो जा रहा है। तो यानी कि हमारा कितने का इंक्रीज हुआ है, कितने साल का, तो छः वर्ष बाद क्या होगा, जो माता की आयु है वह पुत्र की आयु की दो गुनी हो जाएगी। यहाँ पर हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि नीचे दी गई श्रृंखला अक्षरों एवं संख्याओं का अनुक्रम प्रयोग करती है, गलत संयोजन को पहचानिए। तो इसमें देखिए जो गलत संयोजन है वही आपको बताना है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको कैसे पहचानना है। यहाँ पर देखिए four six nine six, four six nine six, four six six nine, यहाँ पर देख सकते हैं हो जा रहा है उल्टा आपका। तो four six nine six, four nine six nine, four six nine six, four six nine six, तो तीनों में four nine, four six nine six, four six nine six, four six nine six आ रहा है। लेकिन जो आपका दूसरा वाला है इसमें आप अगर देखेंगे तो फोर नाइन सिक्स नाइन आ जा रहा है। यही आपका क्या हो जाएगा कि भिन्न दिख रहा है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा क्योंकि ये भिन्न है। बाकी ये जो तीनों हैं ये आपके सेम हैं। ठीक, ये जो तीनों हैं आपके सेम हैं। पंद्रह नंबर का क्वेश्चन कह रहा है यहाँ पर कि नीचे दी गई श्रृंखला अक्षरों एवं संख्याओं का अनुक्रम प्रयोग करती है, गलत संयोजन को पहचानिए। तो इसमें जो गलत संयोजन है आपको देखिए T E D J T D J T D J T D J सभी में है, five eight five eight five eight five eight सभी में है, लेकिन और सब में eight nine eight nine eight nine है, लेकिन लास्ट में यहाँ पर देखेंगे तो एट सिक्स आ जा रहा है। यहाँ पर चौथा आपका भिन्न दिख रहा है, तो यहाँ पर आपका चौथा ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर सोलह नंबर का क्वेश्चन कह रहा है कि लुप्त संख्या को चुनकर श्रृंखला को पूरा करिए। पहला संख्या 110 है, दूसरे निन्यानवे एट्टी सिक्स है, फिर इसको यहाँ पर कौन सा आएगा नंबर, इसका 54 है, यहाँ पर 35 है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों जो 110 है ये अगर देखेंगे तो यहाँ पर आपका माइनस ग्यारह की कमी हो रही है। अब निन्यानवे से जब आप लोग छियासी पे जाएंगे तो यहाँ पर माइनस तेरह की कमी हो रही है, छियासी। अब देखिए यहाँ पर इसी तरह से आप जाएंगे तो यहाँ पर माइनस पंद्रह की कमी आएगी, तो माइनस पंद्रह की कमी करेंगे तो यहाँ पर आपका इकहत्तर आएगा। अब इसके बाद इसमें से माइनस पंद्रह से कमी जो अब आप लोग करेंगे तो यहाँ पर माइनस सत्रह की कमी आएगी, ठीक। तो इस तरह से आपका ये क्वेश्चन आगे बढ़ता जा रहा है, ठीक। तो ये हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा सेवेंटी वन। तो सेवेंटी वन यानी कि आपका किसमें दिख रहा है, ऑप्शन नंबर सी में, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक। अब देखिए यहाँ पर सत्रह नंबर का क्वेश्चन कह रहा है कि औसत ज्ञात करना है, औसत ज्ञात करिए। तो यहाँ पर देखिए औसत ज्ञात करने के लिए क्या होता है कि जो भी अंक दिए हैं इन सभी का योग कर लीजिए, सबका योग बटे अंकों की संख्या कितनी है तो तीन तीन छः, तो छः से भाग दे देंगे। तो यहाँ पर पच्चीस बत्तीस तेरह पच्चीस उनचास, इसके बाद छत्तीस, अगर हम लोग इन सभी का योग करेंगे दोस्तों तो ये आपका आ जाएगा वन एट्टी, ठीक, तो एक सौ अस्सी आ जाएगा। अब इसको हम लोग भाग देंगे छः से, तो इसको जब भाग देंगे तो छः त्रिक अट्ठारह यानी कि तीस आ जाएगा। तो यहाँ पर तीस यानी कि ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक। तो ये हो गया हमारा correct answer option number A thirty. अब देखिए अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि बत्तीस तिरालीस पच्चीस बारह सत्रह और सत्ताईस, इसका औसत क्या होगा। तो सेम ऐसे ही हम लोग करेंगे, सभी का योग निकालेंगे बटे चार दो दो चार दो छः से फिर भाग दे देंगे। तो इनका जब हम लोग योग निकालेंगे दोस्तों तो ये हमारा आएगा एक सौ छप्पन। एक सौ छप्पन बटा छः करेंगे, यहाँ पर एक सौ छप्पन बटा छः करेंगे तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा छः दूना बारह और छः छः छत्तीस, यानी कि छब्बीस हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। यहाँ पर भी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए छब्बीस, ठीक। अब देखिए अगला क्वेश्चन है जो कि है हमारा सत्रह नंबर का। सत्रह नंबर का क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि बीस का पंद्रह प्रतिशत और साठ का छः प्रतिशत का कुल योग क्या है। तो यहाँ पर देखिए बीस का पंद्रह प्रतिशत आपको निकालना है सबसे पहले। तो बीस का पंद्रह प्रतिशत कितना हो जाएगा, बीस गुणे पंद्रह बटा सौ प्लस साठ का छः परसेंट निकालना है तो साठ गुणे छः बटा सौ। तो यहाँ पर देखिए ये जो आपका जीरो से जीरो कट जाएगा, और यहाँ पर इससे जीरो से ये कट जाएगा, पंद्रह दूना कितना हो जाएगा तीस, तीस बटा दस हो जाएगा, प्लस से छः छः छत्तीस बटा दस। तो ये देखिए तीस बटा दस जब आप लोग करेंगे तो ये हमारा कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा, प्लस ये हमारा छत्तीस बटा दस करेंगे तो ये तीन दशमलव छः आ जाएगा, यानी कि छः दशमलव छः हो जाएगा ये हमारा, ठीक। तो छः दशमलव छः हमारा कहाँ पे दिख रहा है, ऑप्शन नंबर बी में। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक, ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट हो गया। अब देखिए अगला क्वेश्चन कह रहा है हमारा बीस नंबर का कि दो गुणे छत्तीस बटा तीन प्लस तीस कितना होगा। तो देखिए इसको सॉल्व करना के लिए हम लोग क्या करेंगे, इसे हम लोग थोड़ा मिटा दें पहले, ठीक। तो ये हो गया हमारा। तो यहाँ पर देखिए दो है गुणे और ये है जो है हमारा छत्तीस बटा तीन, ठीक, प्लस तीस है। तो यहाँ पर इसको तीन से काटेंगे तो ये आ जाएगा हमारा बारह। अब बारह आ गए तो हमारे कितना हो जाएगा, दो गुणे बारह प्लस तीस, तो बारह दूना कितना हो जाएगा चौबीस, चौबीस और प्लस तीस कितना हो जाएगा चौवन, ठीक। तो चौवन यहाँ पर हमारा किसमें दिख रहा है, ऑप्शन नंबर ए में दिख रहा है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर हमारा करेक्ट हो जाएगा, बीस का ए। अब देखिए अगला क्वेश्चन है कि ये जो आपको साइन दिख रहा है, ये जो हमारा साइन है ये कौन सा साइन है। तो देखिए वाहन खड़ा करना मना है, इसी का ये हमारा संकेत है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है बाईस नंबर का कि निम्नलिखित में से किस नदी को दक्षिण की गंगा के नाम से जाना जाता है। तो देखिए दक्षिण गंगा के नाम से जिसे जाना जाता है वह है हमारा गोदावरी नदी, ठीक। तो जिस नदी को हम लोग दक्षिण गंगा के नाम से जानते हैं वो हमारा गोदावरी नदी है, ठीक। तो बाईस के यहाँ पर डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए तेईस नंबर का क्वेश्चन है कि रत्नागिरी निम्नलिखित में से किस फल के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। तो जो रत्नागिरी है, ठीक, तो जो रत्नागिरी है ये हमारा प्रसिद्ध है दोस्तों आम के लिए, ठीक। तो आम के लिए रत्नागिरी प्रसिद्ध है। तो तेईस के यहाँ पर हमारा बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। चौबीस नंबर क्वेश्चन है कि महाराष्ट्र के निम्नलिखित में से किस जिले में चंदोली राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। तो देखिए चंदोली राष्ट्रीय उद्यान जो महाराष्ट्र में स्थित है ये पड़ता है आपका सांगली में। तो यहाँ पर हमारा दोस्तों करेक्ट आंसर हो जाएगा सांगली, ऑप्शन नंबर बी। देखिए अगला क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर 25 नंबर का, कह रहे हैं केसरी जो है जो कि मराठी समाचार पत्र है जिसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी। तो देखिए जो केसरी मराठी समाचार पत्र है इसकी स्थापना किया गया था बाल गंगाधर तिलक के द्वारा। तो बाल गंगाधर तिलक यहाँ पर ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा, ठीक। अब देखिए यहाँ पर है हमारा 26 नंबर का क्वेश्चन। 26 नंबर क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से वर्ष का कौन सा दिन महाराष्ट्र दिवस। तो देखिए दोस्तों जो महाराष्ट्र दिवस के रूप में मनाया जाता है वह मनाया जाता है आपका एक मई को। तो एक मई को महाराष्ट्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। अब अगला क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर कह रहा है कि 27 नंबर का कि चार मीनार कहाँ पर स्थित है। देखिए दोस्तों जो चार मीनार है यह आपका पड़ता है हैदराबाद में। यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B, Hyderabad. Hyderabad यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए 28 नंबर का क्वेश्चन है कि पश्चिम बंगाल में हावड़ा पुल किस नदी पर बनाया गया है? तो देखिए जो हावड़ा पुल है, हावड़ा पुल जो है यह आपका हुगली नदी पर बनाया गया है। ठीक, तो यहाँ पर आपका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा कि जो हावड़ा पुल है यह हमारा हुगली नदी पर बनाया गया है। अब देखिए 29 नंबर का क्वेश्चन है, यहाँ पर कह रहा है कि महाराष्ट्र में निम्नलिखित में से कौन सा शहर ऐसा है जो कि कुश्ती के लिए प्रसिद्ध है? तो देखिए कुश्ती के लिए महाराष्ट्र का जो शहर सबसे ज़्यादा फेमस है वो है कोल्हापुर। तो कोल्हापुर कुश्ती के लिए ज़्यादा फेमस है। तो यहाँ पर आपका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, 29 का सी। 30 नंबर का क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है, कह रहा है कि कौन सा ऐसा देश है जो कि भारत के साथ सबसे लंबी सीमा साझा करता है? तो देखिए सबसे ज़्यादा सीमा जो साझा करता है वह करता है बांग्लादेश। बांग्लादेश भारत के साथ सबसे ज़्यादा लंबा सीमा साझा करता है। सबसे कम किसके साथ करता है? तो पाकिस्तान, सॉरी अफगानिस्तान के साथ। अफगानिस्तान के साथ क्या करता है? सबसे कम, ठीक, सबसे कम, सबसे अधिक बांग्लादेश के साथ। ठीक, ये हो गया। अब देखिए थर्टी वन नंबर क्वेश्चन है कि पृथ्वी अपनी अक्ष पर कितने अंश पर घूमती है? तो देखिए जो पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है, तो जो पृथ्वी है यह अपने अक्ष पर पश्चिम से पूरब की ओर घूमती है। ठीक, तो पश्चिम से पूर्व हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। थर्टी टू नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी एक मानक इकाई नहीं है? तो देखिए दोस्तों जो मानक इकाई नहीं है वो आपको चूज करना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं मीटर आपका मानक इकाई है, सेकंड भी मानक इकाई है, किलोग्राम भी आपका मानक इकाई है। तो इसी को हम लोग देखिए एम के एस, मीटर, किलोग्राम और सेकंड, एम के एस प्रणाली में ये हमारी मानक इकाई है, जबकि जो हमारा लीटर है हमारा मानक इकाई नहीं है। बर्फीले ठंडे पानी से भरे हुए गिलास की बाहरी सतह पर देखी गई पानी की बूंदें किसके कारण से होती हैं? देखिए बर्फीले ठंडे पानी से भरे हुए गिलास की बाहरी सतह पर देखी गई जो पानी की बूंदें होती हैं ये होती हैं आपके संघनन के कारण। ठीक, तो यहाँ पर संघनन आपका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, तैंतीस का सी। अब देखिए यहाँ पर चौंतीस नंबर क्वेश्चन है कि नमक में आयोडीन की कमी से क्या होता है? तो देखिए नमक में आयोडीन की कमी से जो होता है वह घेघा होता है। ठीक, तो नमक में आयोडीन की कमी से घेघा रोग होता है।
थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है कि वृद्ध महिलाओं में ऑस्टियोपोरोसिस मुख्य रूप से पाया जाता है, ये किसकी कमी से होता है? तो देखिए जो वृद्ध महिलाओं में जो ऑस्टियोपोरोसिस पाया जाता है यह जिसकी कमी के कारण होता है वो रहता है कैल्शियम की कमी के कारण। तो वृद्ध महिलाओं में कैल्शियम की कमी से ऑस्टियोपोरोसिस हो जाता है। अब देखिए यहाँ पर थर्टी सिक्स नंबर का क्वेश्चन कह रहा है, कह रहे हैं निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन जल में विलेय है? तो देखिए जो जल में विलेय विटामिन है वह है हमारा विटामिन सी। ठीक, विटामिन सी जो है यह हमारा जल में विलेय है। बाकी ये सब जो विटामिन है ये हमारा वसा में ए डी के और ई, तो ए डी ई के ये जो है हमारा, ये हमारा होता है वसा में विलेय। ठीक, और जो होता है हमारा बी और सी ये होता है हमारा जल में विलेय। ठीक, तो जल में विलेय विटामिन विटामिन बी सी और वसा में जो विलेय विटामिन होते हैं वह ए डी ई के होते हैं। ठीक, इसे आपको याद रखना है। सैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि संपूर्ण आहार रोटी और अनाज किसमें समृद्ध हैं? देखिए संपूर्ण आहार रोटी और अनाज ये जो समृद्ध हैं यह आपके पड़ते हैं कार्बोहाइड्रेट, रेशा और विटामिन बी में। तो कार्बोहाइड्रेट, रेशा और विटामिन बी यहाँ पर सैंतीस का बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। अड़तीस नंबर क्वेश्चन है कि विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? तो देखिए विटामिन सी का जो रासायनिक नाम है वह है एस्कॉर्बिक अम्ल। ठीक, तो एस्कॉर्बिक अम्ल यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए बल व आघूर्ण को किसके रूप में परिभाषित किया गया है? तो देखिए बल और आघूर्ण को जो परिभाषित किया गया है यह न्यूटन के प्रथम नियम के रूप में परिभाषित किया गया है। ठीक, तो ये आपका उनतालीस का ये आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए चालीस नंबर क्वेश्चन है कि क्रिकेट गेंद को पकड़ना किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो देखिए क्रिकेट गेंद को जो पकड़ते हैं हम लोग यह करता है रेखीय संवेग के सिद्धांत पर कार्य करता है। ठीक, इकतालीस नंबर का क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी सामग्री एक इंसुलेटर नहीं है? तो देखिए जो सामग्री इंसुलेटर नहीं है वह है हमारा तांबा। तो तांबा यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। बयालीस नंबर का क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस गैस के रिसाव का पता इसके द्वारा आसानी से लगाया जाता है? तो देखिए गैस के रिसाव का पता जो आसानी से हम लोग लगा सकते हैं दोस्तों वह लगाते हैं हम लोग एथिल मरकैप्टन की असहनीय गंध व तीव्र विसरण के द्वारा। ठीक, तो एथिल मरकैप्टन की असहनीय गंध व तीव्र विसरण के द्वारा गैस के रिसाव का पता हम लोग आसानी से लगा सकते हैं। अगला जो क्वेश्चन है यहाँ पर कह रहा है कि जो मानव आंख है वस्तु का चित्र कहाँ बनाती है? तो देखिए जो मानव आंख है यह वस्तु के चित्र जो होती है यह बनाता है ये रेटिना पर। तो रेटिना पर बनाता है जिसके कारण हमें आभास होता है, ठीक। तो ये हो जाएगा यहाँ पर तिरालीस का हमारा डी आंसर कि रेटिना पर मानव आंख वस्तु का चित्र बनाती है। चौवालीस नंबर के यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है कि जैव गैस जो कि बायोगैस है, होता है, उसका मुख्य संघटक क्या है? तो जो बायोगैस है इसका जो मुख्य घटक होता है वह होता है मीथेन। मीथेन यानी कि कहें तो हम लोग सी एच फोर। अब देखिए 45 नंबर का क्वेश्चन है कि जीवाश्म ईंधन में संग्रहित ऊर्जा का अंतिम स्रोत क्या है? तो देखिए जीवाश्म ईंधन में संग्रहित ऊर्जा का जो अंतिम स्रोत है वह सूर्य है, ठीक। तो सूर्य जो है यह जीवाश्म ईंधन में संग्रहित ऊर्जा का अंतिम स्रोत है। अगला छियालीस नंबर का कि निम्नलिखित में से कौन सी एक खरीफ फसल नहीं है? तो देखिए दोस्तों जो खरीफ फसल नहीं है वो है हमारा सरसों। सरसों हमारा खरीफ फसल नहीं है। देखिए दोस्तों अगर आप लोग रबी, खरीफ, जायद और नगदी फसल क्या होते हैं अगर इसके बारे में देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल पर जा सकते हैं जो हमारा Objective Center GK नाम से है। उसके लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, या फिर आप लोग यूट्यूब पर भी सर्च कर सकते हैं Objective Center GK। तो उस चैनल पर आपको जीके जीएस के क्वेश्चन भी कराए जाते हैं, तो वहाँ से आप लोग देख सकते हैं, जो कि आपके BARC के एग्जाम की दृष्टि से या फिर कोई भी एग्जाम हो आपकी दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण होंगे। देखिए अगला क्वेश्चन है कि हरित क्रांति में कौन कौन से शामिल हैं? तो देखिए हरित क्रांति में जो शामिल हैं, ऑप्शन है केवल फसल की विविधता में सुधार, केवल खाद का अधिक उपयोग, केवल सिंचाई का विस्तार, डी है उपरोक्त सभी। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए हरित क्रांति में केवल फसल की विविधता में भी सुधार है होता है, केवल खाद का अधिक प्रयोग, केवल सिंचाई का विस्तार, उपरोक्त सभी यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो सैंतालीस का डी हो जाएगा यहाँ पर। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि ध्वनि की चाल सबसे अधिक किसमें होती है? तो देखिए जो ध्वनि की चाल सबसे अधिक होती है यह आपका स्टील में होता है, ठीक। तो ध्वनि की चाल स्टील में सबसे ज़्यादा होती है। 49 नंबर क्वेश्चन है कि किस गैस का उपयोग उन प्लास्टिक बैगों को फ्लश करने के लिए किया जाता है जिनमें तेल में तले हुए चिप्स या अन्य खाद्य पदार्थों को बिक्री के लिए पैक किया जाता है। तो देखिए जो भी हम लोग मार्केट में आप लोग देखते होंगे, चाहे वो नमकीन का पैकेट हो या फिर चिप्स का हो या फिर कोई भी आप लोग देखते होंगे, तो उसमें जो खाने वाली चीज़ रहती है उसमें जो रहता है वो बासी ना हो, इसके लिए उसमें क्या होता है कि नाइट्रोजन गैस भरी जाती है। तो जब आप लोग नाइट्रोजन गैस उसमें अगर आप भर दे देंगे तो क्या वो ताज़ा रहेगा, बासी नहीं होगा। इसलिए देखेंगे तो वो आपका पैकेट फूला रहता है, अंदर हवा घत भरा रहता है, लेकिन वो हमारा हवा नहीं बल्कि नाइट्रोजन रहता है, जो क्या करता है कि जो उसके अंदर खाने योग्य जो भी पदार्थ रहते हैं वह बासी नहीं होता है, ठीक। पचास नंबर क्वेश्चन है कि स्वच्छ पेयजल की आपूर्ति की संभावना को कम करती है। तो देखिए जो स्वच्छ पेयजल की आपूर्ति है यह जल जनित रोगों की संभावना को कम करती है। तो पेय स्वच्छ पेयजल की आपूर्ति जल जनित रोग की संभावना को कम करती है। तो दोस्तों यहाँ पर हमारे ये 50 क्वेश्चन कंप्लीट होता है। ये जो हमारा पेपर था ये हमारा BARC का पेपर था, जो कि 21/2/2021 का पेपर था, वर्क असिस्टेंट का। ये हमारा पेपर फर्स्ट था, जो हमारा प्रिलिमिनरी टेस्ट होता है। ठीक, वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। बाकी आईटीआई लेवल पर जो भी क्वेश्चन होते हैं आपको BARC के जल्दी पेपर देखने को नहीं मिलेंगे आईटीआई लेवल के, लेकिन क्या है कि मेरे पास एनपीसीआईएल का पेपर है, अगर आप लोग कहेंगे तो वो पेपर मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया, आप वहां से भी जाके देख सकते हैं। लिंक नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.